Hello everyone, our date is 17 January और देहिंदू News Analysis में आपका स्वागत है इस वीडियो में हम देहिंदू की Important News को Prelims और Mains के परस्पेक्टिव से डिस्कस करेंगी First News, NIA Summons Farm Leaders TV Journalist, National Investigation Agency इन्होंने 40 लोगों को समन किया है और यहां पर आकरके उन्होंने Case Register किया है NIA ने किसके खिलाब? Sick for Justice Group के खिलाब, यह Sick for Justice Group है वो Foreign Waste Group है और ऐसा लगता है NIA को कि वो सपोर्ट करता है प्रो खालिस्तानी एक्टिविटीज को भारत में यह प्रो खालिस्तानी एक्टिविटीज क्या है? पंजाब वाला जो रीजन है न वहां पर वो लोग यह चाते हैं कि पंजाब को एक अलग से देश डिक्लियर कर दिया जाए खालिस्तान के नाम से तो NIA, National Investigation Agency को यह लगता है कि Sick for Justice जो ग्रूप है वो सपोर्ट करता है इन एक्टिविटीज को और यह जो 40 लोग है वो उन्ही एक्टिविटीज से रिलेटेड हैं अब इन 40 लोगों में जो जिन लोगों को समन किया है वो फार्म लीडर है, टीवी जर्नलिस्ट है, केबल टीवी ओपरेटर है, ट्यूरिस्ट बस ओनर, एक्टर, स्वीट सोप ओनर, अधर बिजनिस्मेन, यह सारे लोग हैं और डेली में इनको NIA ने प्रजेंट होने के लिए बुला है 18 से 21 जन्वरी के बीच में, अब देखो हमारे एक्जाम के पॉइंट ओफ्वी से इंपोटे नहीं था, तो उनके बीच में कोडिनेशन करने के लिए और टेरर अटेक्स से, फुचर में जो भी टेरर अटेक्स हों उनसे बशने के लिए, नेशनल इन्वेस्टिकेशन एजनसी का गठन किया गया था, यह जो नेशनल इन्वेस्टिकेशन एजनसी है, वो मिन्स्ट्री of home affairs के अंडर आती हैं ठीक है नेक्स जो हमारी news है वो vaccination को ले करके है कल 16 जनवरी को हमारे इंडिया में vaccination program स्टार्ट हुआ और हमारे इंडिया में दो vaccine सीरम इंस्टिटूट ओफ इंडिया की कोविसिल्ड और भारत बायोटर की co-vaccine दोनों को अपरोल मिल गया और vaccination program स्टार्ट हुआ तो हमारे PM ने बोला है कि जो vaccination program है वो safe है और जो भी rumors फैलाई जा रहे हैं उनको ignore करना चाहिए पहले ही दिन aims के chief Mr. Guleria और नीती आयोग member इसके अलावा Serum Institute of India की जो CEO है अदरपुनावला उन सबने ही पहले ही दिन vaccination करवाया है खुद का तो देखो हमारे PM ने बोला है कि पहला जो हमारी phage है vaccination की उसमें हम 3 करोर लोगों को vaccination करेंगे बहुत सारे वल्ड में ऐसे देश है 100 से जादा ऐसे देश है जिनकी पुरी population ही 3 करोर नहीं है लेकिन हमारे इंडिया में पहले ही चरण में पहले ही phage में 3 करोर लोगों का vaccination किया जाएगा जो next phage होगा second phage होगा उसमें ये जो संक्या है नंबर है वो 30 करोर जाएगी तो देखो इस article में बताया गया है कि ये जो vaccination है बहुत सेफ है बहुत सारे procedure के बाद में वेक्सिन को बनाया गया है इसलिए जो भी rumors फैल रहे हैं कि बहुत फटाफट बिना कि ये efficacy data के थुरू इसको बनाया गया है तो ऐसा नहीं है safe है और safe होने के बाद में ही इसको introduce किया गया है देली में पहले ही दिन 4,319 health workers को पहले ही दिन के मिला है vaccination program के थुरू उनको vaccination करवाया गया है देखो ये जो vaccination program है वो पूरे world की अगर बात की जाए तो इतने बड़े level पर सिर्फ इंडिया में start किया गया है next news है वो whatsapp को लेकर के है whatsapp ने अपने कुछ ही मतलब जो policy है उनमें changes करने के लिए प्रियास किया है तो बहुत सारे लोग है वो supreme court का रुख कर रहे है उनको ये लगता है कि whatsapp जो किसकी parent मतलब उनका जो parent company है वो है facebook ये जो whatsapp है इसको 2009 में बनाया गया था किनके द्वारा जैन कॉम और ब्रायन एक्सन की द्वारा बाद में 2014 में facebook ने इनको अपने अंडर कर लिया था तो ये माना जाता है कि whatsapp के द्वारा जो भी privacy जो भी news है जो भी information वो share की जाती है इसकी parents company को तो उनको लेकर के कुछ problems हो रही है next news है फुरफुरा pilgrimage site को लेकर के वेस्ट बंगोल में ये site है तो हमारे exam के point of view से देखो यहाँ पर वेस्ट बंगोल में जो assembly election होने वाले हैं इसको लेकर के हर कोई party अपनी तरीके से काम कर रही है तो Mr. OVC जो है वो भी यहाँ गए हैं और यहाँ की जो muslim population है उनको रिजाने के लिए वो फुरफुरा pilgrimage site के उन्होंने यात्रा की है exam के point of view से important हो जाता है फुरफुरा pilgrimage site ये देखो वेस्ट बंगोल में जो muslim politics है न उसका epicenter माना जाता है इसको ये जो फुरफुरा pilgrimage center है यहाँ पर हजरत अबूबकर सिद्ध की जिनका जो time period रहा टार्स 46 में उनका जन्म होता है 1949 में उनकी death हो जाती है उनकी मजार है और ये जो हजरत अबूबकर सिद्ध की है वो prominent peer थे ठीक है उनकी यहाँ मजार बनाई गी है और Muslim लोग यहाँ पर इभादत करने के लिए आते हैं अगर पूरे इंडिया की बात करें तो इंडिया में जो राजस्तान है वहाँ पर अजमेर सरीफ मतलब मोहिनुदीन खाजा मोहिनुदीन चिस्ती की जो दरगा है वो पहले नंबर पर है और दूसरे नंबर पर यह है ठीक है नेक्स यो हमारी न्यूज है वो न्यूज है देखो अमिट्सा जो हमारे ग्रहम जो हमारे होम मिनिस्टर है उन्होंने RAF यूनिट की स्टेबलिस फाउन्डेशन रखी है देखो यह जो RAF है वो RAF मतलब Rapid Action Force यह है Central Reserve Police Force का एक Specialized Wing है यह जो Central Reserve Police Force है यह हमारे Ministry of Home Affairs के अंडराती है और यह Rapid Action Force है अगर कनाट का तमिलाडू और केरला वाले एरिया में Law Order को मेंटेन करने में कोई भी परिशानी होती है कोई भी प्रोटेस्ट होते हैं तो उन सब के निपटने के लिए इसकी Central Reserve Police Force की Unit RAF Rapid Action Force को यहां पर Establish किया गया है कहां पर भद्रावती सिवम मोगरा जो मोगा जो डिस्टिक है वहां पर भद्रावती नामक जगे पर इस Unit को Establish किया गया है उसका Foundation रखा गया है हमारे Home Minister Amisa के द्वारा करनाटका में ठीक है Next Your News है वो करनाटका से related है करनाटका ने Prevention of Slaughter and Prevention of Cattle Ordinance 2020 को पास किया है और यह 18 जन्वरी से यहां पर लागू हो जाएगा अब देखो इस Ordinance में कुछ प्रोविजन किये गए है इन में क्या है कि 13 साल से नीचे के अगर कोई Bulls है Cowes है Buffaloes है उनका Slaughter नहीं किया जाएगा उनको नहीं मारा जाएगा इस Rule में यह भी बात बोली गई है कि सर्दियों के दिनों में आप आप 8 पीम से 6 एम के बीच में किसी भी Cattle को Transport नहीं कर सकते कितनी दूर तक मतलब लंबी दूरी तक अगर आप एक Cattle को एक जगे से दूसरी जगे के ले जा रहे हो तो 8 पीम से 6 एम का जो समय है उसके बीच में आप नहीं कर सकते और गर्मियों के बीच में जब गर्मियों का समर मन जड़ चल रहे हो मार्ट तू मई उसके बीच में तो आप दिन में भी 11 एम से 3 पीम के बीच में उसमें भी आप नहीं कर सकते हो और आप जिस साधन में मतलब यह तो टाइम बता दिया कि इस टाइम में आप एक Cattle को अगर आप टांसपोर्ट करते हो Cattle का एक जगे से दूसरी जगे पर तो इस समय में आप नहीं ले जा सकते सर्दियों में तो यह टाइम है और गर्मियों में दिन का टाइम है दिन का टाइम भी दे रखा है अडिशनल में इस टाइम भी आप Cattle को एक जगे से तोसरी जगर ले जा रहे हो, उसकी स्पीड 25 किलोमेटर पर आवर से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए जिस विकल में kettle को आप ले जा रहे हो पाणी, उसके जो फोडर जो भी उसका फूड की वेवस्ता वो सब होनी चाहिए इसके अलावा उस विकल में और कुछ नहीं होना चाहिए, ऐसा नहीं है कि आप जानवर को भी ले जा रहे हो, और extra अपना समान, लगेज, वो सब कुछ भी उसमें ले करके जा रहे हो नेक्स इसमें बोला गया है कि अगर कोई केटल, six months से ज़्यादा का pregnant है, तो उसको ट्रांसपोर्ट नहीं किया जा सकता, एक जगे से दूसरी जगे कर नहीं ले जा सकता सिर्फ इसमें छूट दी गई है कि अगर कोई treatment के लिए आप ले कर जा रहे हो ना, तो इस चीज के लिए आपको छूट दी गई है, तो आप ले जा सकते हो next इसमें बताया गया है कि देखो जो भी vehicle किसको ले कर के जाएगा, cattle को एक जगे से दूसरी जगे पर ले कर जाएगा, उस पर पूरा description होना चीज़ें, कहां से लाया गया है, कहां ले जा रहा है, उस transport जो vehicle है, उसको भी एक, मतलब अप्रोल लेना होगा, और अप्रोल लेन के बारे में आपको बताना होगा कि आप किसके लिए ले जा रहे हो, और आपको इनसे अप्रोल लेना होगा, जो भी competent authority है, उससे आपको अप्रोल लेना होगा, देखो, वैसे 15 किलोमेटर के अंदर अगर एक cattle को एक जगे से दूसरी जगे ले जाया जाता है न, तो आपको जो भी transport vehicle को permission लेनी होगी, और जो भी problem होगी, उनमें छूट दी जाएगी, उनके उपर कोई ज्यादा प्रतिबंदी, मतलब बैन नहीं लगाया गया, आप easily ले जा सकते हो एक जगे से दूसरी जगे, मतलब अगर आपकी बीच की distance कम है, तो अगर कोई cattle मर जाता है, तो उस में, मानलो आप किसी cattle को एक जगे से दूसरी जगे ले जा रहे हो, ट्रांसपोर्ट कर रहे हो, और उस समय cattle की death हो जाती है, तो उसकी जो post-marter report है न, वो competent, जो भी authority है, उसको support करनी होगी, वहाँ पर जमा करवानी होगी, कि क्या कारण रहा उसकी death होने का, तो ये करनाटका ने एक ordinance bill pass किया है, करनाटका prevention of slaughter and prevention of cattle ordinance, इसके कुछ provisions से उनको हमने discuss किया, important है, next जो हमारी news है, वो DGCA को ले करके है, देखो DGCA जो post है, वो ministry of civil aviation के अंडराती है, और इन्होंने करनूल में, करनूल में एक airport को approval दिया है, उससे related ही ये news है, next year news है, वो इंडिया और नेपार relation को ले करके है, नेपाल के foreign minister, Mr. गयावाली हमारे इंडिया में तीन दिन की विजिट को ले करके थे, यहाँ पर बहुत सारे points पर हमारे यहाँ discuss हुआ, especially, especially जो border dispute जो चलता जा रहा है, उसको ले करके, border dispute में कालापानी, लिपुलेक और लि जो Mr. गयावाली थे, उन्होंने यह बोला है कि हम अमारी जो future generation है ना, उनको चाते हैं कि उतसे पहले ही यह जो problem है, issue है, उसको soul out कर दिया जाए, थाकि future generation को इन सब चीजों का क्या हो, benefit हो next your news है, वो गुजरात से है, देखो गुजरात में बहुत सारी जो rivers हैं, वो बहुत ज़्यादा polluted है, हमारे इंडिया में पांच state ऐसे हैं, जिनकी pollution जो rivers हैं, उनका pollution level बहुत ज़्यादा हाई है, और अब गुजरात भी उसमें सामिल हो गया है, गुजरात की साबरमती, महि बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा पॉलिशन मिला है, अभी ministry of environment and forest जो साबरमती river है, उसको most polluted rivers, हमारे country की most polluted rivers के में उसको सामिल कर दिया है, देखो हर चीज की एक health होती है, यहाँ पर जो मतलब rivers हैं, उनकी health के भी कुछ data समिट किये गए हैं, जैसे chemical oxygen demand, कोई भी river है उसमें chemical oxygen demand की कितनी ज़्यादा होनी चाहिए, तो 500 mg पर लिटर से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, अगर इस से ज़्यादा है chemical oxygen demand, यह जो चीज है, कि किसी भी नदी में कितना organic pollutant load है, उस चीज को indicate करता है, तो यह limit है, और यह जो और नदी है, जो गुजरात की नदिया है उसमें chemical oxygen demand का जो लेवल है, वो 700 से 1000 mg पर लिटर तक है, डिजोल जो oxygen है, उसका लेवल किसी भी नदी में 6-8 mg पर लिटर होना है, मतलब यह range है, इससे ज़्यादा और इससे कम नहीं होना चाहिए, लेकिन जो गुजरात की जो नदिया है, उसमें 2.9 mg पर लिटर, मतलब oxygen ज बहुत सारे जो cities हैं, जैसे एहमदाबाद है, वडोदरा है, खेडा है, राजकोट है, यह industrial district है, और यहां से बहुत ज़्यादा pollution निकलता है, और इन pollution को बिना treat किये ही, डाइरेक्ट नदियों में छोड़ जे दिया चलता है, जिसकी वज़े से इन नदियों में, pollution level बहुत आया गया है, देखो, हरी के जो wetland है, तो हमारे लिए important हो जाता है wetland, 1971 में इरान जो देश है, उसके रामसर, रामसर एक सहर है, वहां पर wetland को preserve करने के लिए, कंजर करने के लिए wetland जो convention हुआ था, 1971 में, उसके बाद में ये wetland जो convention हुआ था, उसको रामसर convention के नाम से ही जा जाता है, हमारे इंडिया में 42 wetland है, और South Asia की बात की जाए, तो सबसे ज़्यादा wetland है, wetland मतलब दल्दली भूमी, जहां पर मिटी भी हो, पानी भी हो, सबसे ज़्यादा biodiversity है, वो इसी एरिया में पाई जाती है, इसलिए wetland को जो कंजर करना है, वो बहुत ज़्यादा तो मेकसिको और UK में है, इंडिया में 42 sites है wetland की, और अब increase कर दिया गया है, पहले 37 थी, अब 42 हो गई है, और South Asia में सबसे ज़्यादा है, देखो जो अभी हमने गुजरात को डिसकस किया, गुजरात की reverse में pollution, तो यहां पर एक center pollution control board terms, जो है, वो important हो जाती है, center pollution control board, मतलब center pollution control board को 1934 में, Water Act के अंडर इसको बनाया गया था, इसका जो headquarter है, वो New Delhi में है, और 3 सिवधास मेना वर्तमान में इसके head है, देखो pollution को control करने के लिए, जो भी guidelines है, जो भी problems है, उन सब को solve करने के लिए, इस board का निर्मान किया गया था, तो यह आज का हमारा discussion था, कई important terms को prelims औ comments के perspective से हमने discuss किया, okay, thank you.